हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Gossip Town और मैं हूं आपके साथ कृतिका। charu Asopa और rajeev sen लगातार सुर्खियों में बने रहते हैं, कोई ना कोई ये दोनों वजह ढूंढ लेते हैं टॉक ऑफ the town बने रहने की। और अब ऐसे में charu Asopa का था कल birthday और चारू ने अपना ये birthday बहुत ही धूमधाम से मनाया है। मैं आपको बता दूं कि charu Asopa को उनके birthday पर मिला है बहुत बड़ा सरप्राइज और ये सरप्राइज उन्हें किसी और नहीं बल्कि अपने पति rajeev sen की तरफ से मिला है। और मैं आपको ये भी बता चुकी हूँ कि चारू ने अपना पैंतीसवां जन्मदिन अपने पति rajeev sen के साथ सेलिब्रेट किया है और ये तस्वीरें इस बात की गवाही दे रही है कि चारू के लिए उनका ये birthday कितना खास रहा, क्योंकि rajeev ने उन्हें सरप्राइज के तौर पर उन्हें बहुत ही अच्छी एक पार्टी दी है और ये अब तस्वीरें फैंस को भी काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज कर रही हैं। लगातार फैंस चारू और rajeev के रिश्ते पर सवाल उठा रहे हैं कि कभी ये दोनों डिवोर्स की बातें करते हैं तो कभी इतना ज़्यादा क्लोज कैसे आ जाते हैं। तो अब ऐसे में charu Asopa से सवाल किया गया कि आपने अपना birthday rajeev के साथ क्यों मनाया, जबकि आप दोनों का तो बुरी तरीके से झगड़ा हुआ हुआ है और आप दोनों ने एक दूसरे पर कई गंभीर एलिगेशंस लगाए हैं। तो अब ऐसे ने charu Asopa ने भी चुप्पी तोड़ दी है और उन्होंने rajeev संग अपना जन्मदिन मनाने पर बड़ी सफाई दे दी है, जो कि आपको भी हैरानी में डाल सकती है। दरअसल चारू की माने तो उनका कहना था कि वो तो अपना birthday अपनी बेटी ziana के साथ मनाने वाली थी, लेकिन अचानक से rajeev का फोन आया। rajeev ने फोन करके कहा कि चलो मुझे तो ziana के साथ वक्त बिताना है, तुम भी चलो, हम लंच करने के लिए चलते हैं। और हम लंच करने के लिए फिर चले गए और हमने वहाँ पर काफ़ी इंजॉय किया और यहाँ तक कि rajeev ने मेरे लिए birthday केक भी मंगवाया था और हमने वो केक बहुत अच्छे से काटा। और फिर जब चारू से सवाल किया गया क्या ये एक्सपेक्टेड था सेलिब्रेशन, तो ऐसे में चारू हंसने लगती हैं और कहती हैं बिल्कुल भी नहीं। अब बताइए आप खुद ही कि हम क्या समझे, चारू और rajeev क्या अभी भी दोनों साथ हैं और दोनों तलाक का फैसला बदल रहे हैं? ये तो भाई आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन कुछ भी कहो, हम तो चारू को उनके birthday पर ढेर सारी बेस्ट विशेस जरूर देंगे। इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए ताज़ा तरीन गॉसिप्स के लिए Gossip Town.